PAPER SERIES में हम चल रहे हैं 2017 के ओल्ड पेपर सॉल्यूशन में। यहाँ पर हम पहुँच चुके हैं आठवें प्रश्न पर और मैं आपसे फिर से कहूँगा कि आप पुराने जितने भी वीडियो वो ज़रूर देखें, क्योंकि अगर आप पिछले तीन साल के कंप्लीट करने के बाद अगर यहाँ पहुँचेंगे तो आपकी जो समझ है answer writing को कैसे करना है वो काफ़ी हद तक अच्छी हो जाएगी। तो आज हमारे सामने जो आठवां प्रश्न है वो है महान हिमालय या हिमाद्रि पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। इस उत्तर को हम सौ शब्दों में लिखेंगे, देन फिर आपको बताएंगे कि इसे पचास में कैसे लिखा जा सकता है। लेकिन इससे पहले आप सभी के लिए ज़रूरी सूचना, MPPSC से रिलेटेड पेड कोर्स बहुत ही न्यूनतम राशि में बहुत क्वालिटी के साथ उपलब्ध हैं और भी बहुत सारे फीचर्स हैं जिनमें आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, mains के प्रश्न और जो पीडीएफ है और नोट्स भी उपलब्ध कराए जा रहे हैं। इसके अलावा अगर आप देखना चाहते हैं कि हमारी क्वालिटी क्या है तो डेमो वीडियोस अवेलेबल हैं pscadda चैनल पर। प्लेलिस्ट में जाइएगा, ECONOMY, GEOGRAPHY और HISTORY की बाकायदा तीन प्लेलिस्ट बनी हुई है, बेहतरीन वीडियो पड़े हैं, आप जाके देखिएगा। बहुत ही शानदार एनिमेशन हमने बहुत शानदार तरीके से आपके लिए पढ़ाया है, सो आप जाकर ज़रूर विजिट कीजिएगा। प्रश्न पर हम आते हैं और प्रश्न पूछा था कि महान हिमालय और हिमाद्रि पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। टिप्पणी से मतलब होता है कि एक बात कहनी होती है और उनके बारे में जो सामान्य जानकारी वो बताना। अगर जैसे मैं आपसे कहूँ कि आप अपने दोस्त के बारे में टिप्पणी कीजिए तो आपने जो दोस्त हैं कोई भी होगा उसका नाम बताएंगे, उसकी कुछ अच्छी बातें तो कुछ उसकी बुरी बातें बता देंगे, ठीक है। इसके अलावा हो सकता है तो आप उसके आसपास की जो चीज़ें हैं, उसका घर कहाँ, फैमिली, उस पर चले जाएंगे। वैसे ही अगर इस पर टिप्पणी करना है तो महान हिमालय या हिमाद्रि क्या है उसकी सामान्य से जानकारी आपको बताना है बस। लेकिन मैं हमेशा की तरह कहता आया हूँ, अगर आपको मैप बनाना नहीं आता है तो GEOGRAPHY में अच्छे नंबर लाने की आप उम्मीद छोड़ दीजिएगा। ओके, जैसे ही आपको अगर जहाँ पर भी थोड़ी सी भी 0.01% भी गुंजाइश देखें यहाँ पर कोई चार्ट और इनोवेशन हो सकता है तो आप उसे ज़रूर करें। यहाँ पर पूछा है हिमालय या हिमाद्रि, तो आपको क्या करना है, ऐसा मैप बनाना है और जिसमें एक्चुअल में महान हिमालय हिमाद्रि कौन सा है, तो जो बृहत हिमालय वाला पोर्शन है वही है जो कहाँ से कहाँ तक जाता है, तो नंगा पर्वत से लेकर नामचा बरवा तक फैला हुआ है। और इस पर जो प्रमुख चोटियाँ हैं जैसे कि माउंट एवरेस्ट, मकालू, कंचनजंगा, इनको हमने यहाँ पर बता दिया है। अब यहाँ पर सामान्य से जानकारी तो वही पॉइंट के थ्रू भी लिख सकते हैं आप। महान हिमालय हिमाद्रि हिमालय का सबसे वृहत एवं ऊंचा भाग है जो ट्रांस हिमालय एवं लघु हिमालय के मध्य है। इसे वृहत हिमालय के नाम से भी जानते हैं, ये भी बात आप याद रखिएगा। तो इसके बारे में आपको यहाँ पर मैप पूरा बनाने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको बता दूं, जिसे आवश्यकता हो वैसा आप मैप बनाइए। तो यहाँ पर ये लिखने के बाद अब इस पर टिप्पणी करना है, यानी कि इसकी जो विशेषता है, अब बुराई तो कुछ होगी नहीं, हिमालय है, तो अब इसकी जो विशेषता है वो आपको बतानी है। तो पहला पॉइंट यहाँ पर कि इसकी औसत ऊंचाई 6000 मीटर और चौड़ाई 150 से 200 किलोमीटर है, है ना। तो आपको क्या बताना है, सामान्य से कि इसकी ऊंचाई कितनी है, चौड़ाई कितनी है।
उसके बाद में कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है, तो नंगा पर्वत जम्मू कश्मीर से नामचा बरवा अरुणाचल प्रदेश तक विस्तृत है। ये इसके बारे में दूसरी जानकारी। तीसरी जानकारी कि इसी श्रेणी पर विश्व की सबसे ऊंची चोटियाँ like that Kanchenjunga, Mount Everest, Makalu आदि स्थित है। अगर आप पीछे इसमें ऊंचाई भी लिख देंगे तो और आपका उत्तर जो है पुष्ट हो जाएगा। इसके बाद में जो इसकी अलग से जानकारी है कि इसका ढलान उत्तर की ओर मंद एवं दक्षिण की ओर तीव्र है, यानी कि अगर उस साइड देखेंगे आप उत्तर की ओर तो ये काफ़ी ऐसे लंबा फैला हुआ है, लेकिन दक्षिण को इसका ढलान एकदम तीव्र है। ओके, तो ये बात इसके बारे में। और एक बात और बता दूं कि जब अगर आपको 100 शब्दों में उत्तर को लिखना है तो कम से कम छः पॉइंट नंबर के लिए छः पॉइंट तो होना चाहिए। पांचवा, गंगा, यमुना, सिंध, ब्रह्मपुत्र जैसी नदियां इसी हिमालय से गुजरती हैं। और छठा, यह ट्रांस हिमालय से शशर जोन द्वारा अलग होता है। तो ये पांच हमने, छः हमने क्या करी, महत्वपूर्ण टिप्पणियां करी। ओके, चलिए, तो ये हमने यहाँ पर चर्चा करी कितने में, 100 शब्दों में। अगर यही उत्तर को आपको 50 में लिखना होता तो आप कैसे लिखते, तो 50 के लिए मैं मान के चलता हूँ आप 5 पॉइंट लिख देते तो बेहतर होता। यानी कि अगर आप ये छोड़ने के बाद में डायरेक्ट इसके कोई भी 5 पॉइंट लिख देते तो आपका फिर 50 शब्दों में उत्तर कंप्लीट हो जाता। इसमें पॉइंट में अगर आपके शब्द थोड़े ज़्यादा हो जाते हैं ना तो इतना काउंट करने में आता नहीं, जितना एक पैराग्राफ भरा भरा दिखता है उतना कभी पॉइंट नहीं दिखता है, क्योंकि इसकी जो एक खाली जगह होती है साइकोलॉजिकल इफेक्ट डालती है और लेखक शब्द जो आपका वहाँ पर परीक्षक है वो शब्द नहीं गिनता है, वो एक एवरेज लगाता है कि हाँ इतना इसमें होगा, और इस पर एक खाली लाइन बाकायदा साइकोलॉजिकल इफेक्ट डालती है। चलिए साथियों, तो ये हमने आज के उत्तर को पूरा किया यहाँ पर छः और पाँच मार्कर के हिसाब से, छः मार्कर पुराने सिलेबस के अकॉर्डिंग और पाँच मार्कर नए सिलेबस के अकॉर्डिंग। आशा करता हूँ ये आपको ज़रूर समझ में आया होगा। आज का वीडियो हमारा यहीं समाप्त होता है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।